हेलो दोस्तो फिर से सागे दे मेरा चैनल पे मेरा चैनल का नाम है इलेक्रोनिक्स इंडिया मैं लोटन फिल लेकर आया हूँ एक नया वीडियो देख सकते हैं आमरे पास ARC Company का एक Local Mate का लोकल चाइना Mate का एक टीवी लेके आया हूँ इस टीवी का पॉब्लेम देखूंगा सॉलुसन करके भी बाता हूँगा तब तक हमारे वीडियो लास तक देखते रही है और मेरा चैनल पे जो नहीं आ दोस्ते उसको काऊंगा मेरा चैनल को जुरू सास्काइब कर लेना बेल आइकून को दाबा देना अल नोटिफिकस्न अन कर देना जब भी मैं नहीं आने आ वीडियो लिकाऊंगा अब लोगों को मिलते रहेंगे ठीक है दोस्तो इस टीवी का पॉबलेम क्या है वो पहले देख लेते हैं दोस्तो जब मैं टीवी को पावर देता हूं पावर देने के बाद जो हमरा स्कीन पे पिक्चर आना चाहिए वो नहीं है इसलिए मैं टीवी को पावर देता हूं पावर देने के बाद हमारा टीवी पे इंडिकेटर ओन हो जाता है और ओन हो जाने के बाद हमारा टीवी पे जो स्कीन आना चाहिए उसकीन नहीं है मदलब दोस्तों क्या हुआ हमारा सिस्टेम तो पावार इंडिकरद तो जल रहा है लेकिन पावार इंडिकरद जलने के बाद भी हमारा टीबी पर जो पिक्चर आना चाहिए उसकीन पर कोई भी पिक्चर नहीं है इसलिए क्या करेंगे पहले टीबी को ओपें कर लेते हैं और रहा किले रहा है में जीद दोस्तों आज का जो पापलेम है वह आमरे में पीजी पोब्लेम है क्योंकि हमारे टीबी को या स्कीन नहीं यह न हो रहा है इसलिए सेक्सं को देखेंगे कहां पर पॉब्लेम हो रहा है ठीक है मैं बड़ने के बाद इसका प्लटेज एक करके करूंगा तो पता चल जाएगा अथे पॉबलेम एक्चुigkeit भीया मैं पहले टी jagi ko पावर देंगे पावर देने के बाद उसके जो जो बावर सेक्सन से स्टार्टिंग करें जो yen जीवेच्टिन दीड़ाएं देखिए वान हंडरेड़ दिग जी जता रहें उसके बाद देखिए वाला tea A20 P वोल्ट पे हमारे 22 है और उसके बाद देखेंगे बारह भॉल्ट का पॉइंट पे किदना जाता है इस लिए का करेंगे जो हमारा दिया जाता है, feedback पे हमारा एक पीशेट दिया जाता है, पीशेट को आप डौन करने से हमारा ये system on हो जाएगा, लेकिन दोस्तों इस पे हमारा पीशेट ये बाला जो पीशेट दिया गया है, पीशेट को घुमा के आप लोगों को voltage को भाड़ा के दिखा देता हूं, मैं ने जगा है एस्सके बाद देखना है क्या हमारा जो इस टी सेक्शन है एस्ट सेक्शन पे जो बहुंच था है कर unfode पर बोल्टेज नहीं पहुंचेगा तो हमारा यह जो इसकेन भी नहीं होगा इसलिए इसका वे देख लेते हैं जो पॉंच रहा किक नहीं जो का कोल गाया हुआ है और यह डाइरेट को ऐल पर आ जाता है देखे ओंट पॉल्टेज पहुंच रहा है उसके बाद देखेंगे जो 180 जो पॉइंट दिया गया है डायोट देखें अमरे इस पे डिसी बोल्ड होगा जो उस पे भी आमरा ओन टॉल्फ भॉल्ट ही दिएख रहा है क्योंकि जो रहा है ओंध आउट पुट पर निकल रहा आए यह श्ति नहीं ओन है और यह पी नहीं ओन होने ऎल यह operator टोल्ट यह जो 12 भोल्ट है 12 भोल्ट हमारा रेगुलेटर पर काम करता है जो रेगुलेटर भोल्टेज त्यार करता है एक भोल्टेज होता है हमारा 8 भोल्ट और एक भोल्टेज होता है हमारा 5 भोल्ट जो भोल्टेज हमारा 5 भोल्ट कहां पर है देख लेते है आई सी पर डाइरेट चला जाओँगा ये देखे 5 बोल्ट ये भी 5 बोल्ट इस दोस्तों फाइप भोल्ट से रही काम किया गया है और इस फें एट बन नहीं दिया गया है फिर बूलौ चेक कर लेते हैं अन क्या गया है और यह बसक्त जो फाइब बोल्ट दिग रहाए जो five five four five पे चेक करेंगे इस बाला पउयंट पे देखि sill धिगड़ाद क्या हूँ आमड़ा highhey सिह को starting voltage और running voltage दोनों मिल गया है यह आमारा स्टार्टिंग वोल्टेज स्वरी दोस्तों ए बाला स्टार्टिंग वोल्टेज होता है एस बाला पॉइंट पे अमारा स्टार्टिंग वोल्टेज होता है और रेगुलेटर को दोस्तों इस पे अमरा 8.9 है यह अमरा स्टार्टिंग वोल्टेज होता है इस पे एक रेगुल कि इस पर 3.9 3.4 बोल्ट दिगँ रहा है मतलब दोस्तों क्या हुआ हमारा यह इप पॉइंट को जो सब्लाई दिया जाता है और साब लाई को चेक कर लेते हैं जैसिसे वाला पॉइंट पे हमारा होता है एक ग्राउंड होता है और यह वाला पॉइंट पे हमारा इन्पूड होता है जो हमारा 3.4 भोल्ट दिया गया है 3.5 और एसले इसदे पे बोल्टेज भी चेक कर लेंगे एस पाला पॉइंट पर हमारे लीसदेन होता है जो सिरियल डाटा होता है और इस एक लोगोग दोनों पर हमारा मनाँश है मतलब क्या हुआ पिर भी एक बाच चेक कर लेते हैं इस बाला पॉइंट पे देखे फाइब फॉट आ चुका है वो हमारा मीटार का कुछ लूज हो गया था और इस पे हमारा रानिंग बोल्टेज त्यार हो जाएगा फाइब फॉट देखे फाइब बोल्ट मतलब क्या हूँ हमारे आईसी तो आ गया था लेकिन वोल्टेज आने के बाद भी हमारा सिस्टेम पे जो पिक्चर होना चाहिए यस्टी रान होना चाहिए वह यस्टी क्यू नहीं रान है इसलिए एक एक चीज़ को जैसे मैंने बोल रहा हूं उसको फॉलो कीजिए तो पाता चल जाएगा जैसे क्या होता है है मैंनaliśmy तो आन है हमारा येस्टी इसटी पे वह उल्टेज आन है लेकिन हमारा येस ती रानकी नहीं है जैसे ही हमारा इस बहे हमारा फाइब बोल्ड न हो जाएगा तब ही अबला वह जो बोला जाता है यह चाउट पे हमारा थोड़ा सा बोल्टेज जो फ्लीब होला जाता है वो फ्लीब आ जाएगा जैसे इस बाला पॉइंट पे देखे 1.9 और यह डाइडेट जाता है हमारा कहां पे यह जो एक टांजिस्टर लगाया हुआ है U603 इस पे आ जाएगा हमारा पहला नमर पिन पे पहला नमर पिन पे देखे रेजिस्टन देखे हमारा इस पे 0.3 वोल्ट आ चुका है और मीडिल बाला पिन पे हमारा भोल्टेज होगा और साइड बाला पे हमारा ग्राउंड होगा लेकिन इस पे मीडिल बाला पिन पे जो हमारा होरेजेंटल कोईल को रान करने के लिए हो टांजिस्टर पे इस पे आमारा भोल्टेज होना चाहिए लेकिन इस पे आमारा 0 भोल्ट दिग रहा है ये भोल्टेज कहां से आता है ओ पाता होना चाहिए नहीं तो डुन्टे ही रह जाएंगे और इस पे सिस्टेम अन नहीं कर पाएंगे इसलिए देखना है ये को जाता है लेकिन यह जो हमारा 24 वोल्ट यह 24 वोल्ट कहां पे जाता है एक तो 24 वोल्ट हमारा यह बाला भार्टिकल भाया करके हमारा इस वाला पॉइंट पे 23 वोल्ट 24 वोल्ट आ चुका है लेकिन इस पे आने के बाद इस पे जो भॉल्टेज आना चाहिए एक कोईल है एक कोईल और एव दूसरा कोईल एव दूसरा कोईल हमारा होरिजेंटल सिंक को जो फिकोनिसी देने के लिए काम करता है लेकिन ये बाला जो कोईल है ये कोईल हमारा भोल्टेज और फिकोनिसी को पांच करता है लेकिन इस पे तो हमारा भोल्टेज दिख रहा है हमारा भोल्टेज आ रहा है 25 बोल्ट लेकिन दूसरे नंबर पीन पे हमारा कोई भी भोल्टेज नहीं है देखिए फॉल्ट फाइब मतलव क्या हुआ forecasts to हमारा सही है लेकिन यो बोल्टेज मरत या जो palabra भाएक करके यह मैंदील वाला टांजिस्टर का पीन हिह यह टांजिस्टर का पीन पर The voltage आना चाहिए जब यहuni को अर्ण करने के नहीं करते हो तो Ό लेकिन हैं और निया बाला कोई लेकिन या आप लोग कोई कंट फिरूज को एलीस कर से लाएक को सब्सक्राइबर क्टेट है। थिए मैं क्या करूं गा खोईल को उपन करके देख लेते हैं दोस्तो मैंने जो horizontal coil के लिए बाताया था वो horizontal coil को मैंने open कर चुका हूँ जो horizontal sink coil होता है उसको open करने के बाद एरा हमारा coil दोस्तो एक चीज मैंने नोट किया जो जो हमारा output coil होता है output coil हमारा मोट जो OR दिया गया है वो OR सही है connected है coil connected है लेकिन दूसरा बाला जो coil है coil open हो गया था इसलिए मैंने जब आच्छी तरह से इसको देखा देखिए आप लोग भी देख लीजे यह जो coil है coil हमारा यह बाला point के समने ही काट चुका है इसलिए क्या करेंगेिए coil को आच्छी तरह से open करके इसको अच्छी तरह से इसको bisher कर देंगे तो हमारा coil सੁने हो जाना双 चाहिए नहीं तो यह नहीं होगा तो नया ula coil तो हैए इसलिए क्या करेंगे इसा क्या प्यूनेट नोज तो पाता चल जाएगा हमारा दोनों कॉयल से ही है की नहीं ठीक है मैं इसको आच्छी तरह से कानेट कर लेता हूं और इसको लागा के भी चेक करूंगा इसका वोल्टेज टांसफर करता है की नहीं और हमारा सिस्टेम ओन होता है की नहीं ठीक है मैं इसको कानेट कर लेता हूं दोस्तों मैंने इसका कॉयल जो काट चुका था मैंने आच्छी तहरा से कॉयल सर्व लिए करने के बाद इसको कानेट कर चुका हूँ देखिए कैसे कानेट किया गया है और कानेट करने के बाद इसका जो कॉंट्टिनिट है कॉंटिनिटी काम कर रहा है मतलब य奇怪 है उसके बाद क्या करेंगे इसको कानेट कर देंगे जीस जो हमारा बोल्टेज इलेड़ट पॉबलेम था और हमारा होरेजण्टल सिंग नहीं अनुप हो पह रहा था वह बाला पॉबलेम भी इस वाला पॉइंट पे आमारा आ जाता था जो voltage पे हैं इस पे आमारा voltage आ जाता था देखें 17 बोल्ट आ चुका है जो रिजिस्टेंट भाया करके इस पे हमारा 24 इंड होगा 27 आ चुका है और इस पे हमारा आउटपूर्ट होगा 17 बोल्ट जीदना चाहिए तना लेगए जो दिया गया है वो रेजिस्टेंट रोत कर देगा और उसके बाद इस वाला पॉइंट पे जो बोल्टेज नहीं था देखिए हमरा 16.2 आ चुका है और जो मीडिल बाला टांजिस्टर पीन पे पे हमरा बोल्टेज नहीं था वह बाला पॉइंट पे पीचेक करेंगे 16.2 और एक पोट पे हमारा 180 भोल जो निकल के आना चाहिए, ओ 180 भोल निकलता है कि नहीं, देखिए, 180 भोल पाक्का निकल रहा है, मतलब क्या हुआ, हमारा एस्टी रान करना शुरू कर दिया, और हमारा टीवी भी ओन हो चुका है, और ओन होने के बाद जो हमारा पिक्चर होना चाहिए, देखेंगे, देखेंगे, हमारा टीवी पी, टीवी ओन हो चुका है, ARC दिख रहा है, मतलब क्या हुआ, हमारा टीवी पे जो स्कीन का जो पॉब्लेम था, स्कीन नहीं ओन हो रहा था, और स्कीन पे क्या हुआ, हमारा एस्टी नहीं ओन हो रहा था, इसलिए हमारा स्कीन पे सब्सक्राइब को भी वोल्टेज पहुंच रहा था लेकिन इस्टी कोईल नहीं हो रहा था इसलिए क्या किया मेरा होरेजन्टल सेक्षेन पे जो एक टांजिस्टर लगाया हो आता है जो अमारा सिंक के लिए ओपाला टांजिस्टर का मैंने जब मिडल बाला पींट चेक किया तो मुझे पाता चला इस पर बोल्टेज नहीं पहुंच रहा है जब मैंने यह बाला छोटा सा कोईल को चेक किया तो यह कोईल काट चुका था इसलिए इन्पूट हो रहा था वोल्टेज लेकिले आउट पूट नहीं हो रहा था और हमारा होरेजन्टल सिंक का जो मिक्सिं नहीं था स्कीन भी ओन हो चुका है और हमारा कोईल का जो वोल्टेज रिलेटिड पॉब्लिम था उवाई पॉब्लिम भी सॉल्व हो चुका है ठीक है दोस्तो इसी दर आका निया आने आ वीडियो मिलने के लिए मेरा चैनल को जुरू सस्काइब कर लेना बेल आइकुन को अबादेना ओल नुटिपिकिसन अन कर देना जब भी मैंने आने आ वीडियो लेकाऊंगा अब लोगों को मिलते रहेंगे ठीक है दोस्तो मिलते हैं नेक्स वीडियो पर तब तक लिए दोस्तो गुडबाई